हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। तो साथियों, उम्मीद करते हैं कि आप सब स्वस्थ होंगे और स्टडी कंटिन्यू कर रहे होंगे। साथियों, जो लोग भी SSC GD constable के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो मैं उनको बता दूं यहाँ पे कि जो वैकेंसी है वो लगभग clear हो चुकी है और कितना सीटों पे ये वैकेंसी इस बार देखने को मिलेगी, ये सारा चीज़ हम लोग इसमें देखेंगे। साथ ही यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे कि योग्यता क्या होने वाली है और जो इस बार की वैकेंसी आएगी इसमें उम्र सीमा कितनी रखी गई है, साथ ही चयन की प्रक्रिया क्या होने वाली है, ए टू जेड यहाँ पे हम लोग सारी इन्फॉर्मेशन को एक एक करके देखेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है कि जो वैकेंसी है वो लगभग clear हो चुकी है और अच्छी खासी सीटों पे वैकेंसी आने वाली है इस बार। तो आइए एक एक करके सारी चीज़ों को यहाँ पे क्रिस्टल क्लियर करते हैं। साथियों, इसमें योग्यता की बात करें कि कौन कौन से लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं, तो देखिए योग्यता में मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि जो भी टेंथ पास हैं वो बिल्कुल भर सकते हैं, किसी भी बोर्ड से पास किए हों, मान्यता प्राप्त बोर्ड से, किसी भी स्टेट से, C B S E, I C S E, B S E B या अदर किसी भी स्टेट बोर्ड से पास किए हों तो वो इसके लिए एलिजिबल होंगे, टेंथ पास है तो। इसके बाद बात कर लेते हैं कि जो एज लिमिट क्या होने वाली है इस बार की वैकेंसी में। तो देखिए यहाँ पे एज लिमिट जो है अठारह से तेईस रहने वाली है जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए। और वहीं इसमें आपको अलग-अलग कैटेगरी में अलग-अलग छूट मिल जाएगी, जैसे कि अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो अब अठारह से छब्बीस साल तक बीच में भर सकते हैं। और वहीं एस सी एस टी की बात करें तो वो लोग अठारह से अट्ठाईस तक भर सकते हैं, क्योंकि इन लोगों को पाँच साल का छूट मिलता है। तो ये एज लिमिट हो गया और ये क्वालिफिकेशन हो गया, इसके अनुसार आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो साथियों, यहाँ पे वैकेंसी कितना आएगी ये देखने से पहले हम लोग पहले जो योग्यता होती है उसको देख लेते हैं। तो जो मिनिमम हाइट होती है, चाहे वो आप जनरल से हैं, ओबीसी से हैं या एससी से हैं, तो इसके लिए आपको 170 सेंटीमीटर हाइट चाहिए और उस कैटेगरी में फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट चाहिए। बाकी जो अदर कैटेगरी के हैं यहाँ पे तो देख सकते हैं जो all candidates belonging to scheduled tribes, तो मेल कैंडिडेट में अगर एसटी से आप बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और वहीं बात करें इस कैटेगरी में फीमेल की, तो 150 सेंटीमीटर हाइट चाहिए शेड्यूल ट्राइब के कैंडिडेट के लिए। आगे इसमें आपको बता दूं कि जो all scheduled tribes candidate of north east state है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, तो वहाँ के जो मेल कैंडिडेट है एसटी के, उनको एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर ही चाहिए और यहाँ पे फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस पॉइंट पाँच रखा गया है। उसके बाद जो एसटी कैंडिडेट हैं left wing extremes affected districts, तो यहाँ नहीं जो मेल कैंडिडेट है वहाँ पे उनका 160 चाहिए और फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस पॉइंट फाइव चाहिए। इस तरीके से और भी कैटेगरी का है, जो मेन कैटेगरी का है यहाँ पे मैंने हाइट बढ़ा दिया है, किसका कितना हाइट चाहिए। अब चेस्ट की बात कर लेते हैं कि चेस्ट कितना इसमें लगता है। तो यहाँ पे साथियों अगर चेस्ट की बात करते हैं तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पे जनरल एससी और ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो इनको 80 सेंटीमीटर बिना फुलाए चेस्ट होना चाहिए मेल कैटेगरी में, फीमेल का तो नहीं यहाँ पे लागू नहीं है।
और यहाँ पे जो इनका पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंड करने के आना चाहिए, मैंने सीना फुला करके पचासी होना चाहिए। बाकी आपको मैं आगे इसमें बता दूँ जो होता है आपका, तो यहाँ पे minimum chest for all male candidate belonging to S schedule tribes, यानी एस टी से जो भी बिलोंग करते हैं उनको छिहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और पाँच फुला करके इक्यासी होना चाहिए। तो ये तो हो गया चेस्ट का क्राइटेरिया। अब इसके बाद देख लेते हैं जो आपका फिजिकल होता है वो फिजिकल कैसे होता है, क्योंकि जो आपका सिलेक्शन होगा वो आपका रिटेन होगा पहले, रिटेन के बाद आपका जो होता है फिजिकल होता है, और फिजिकल में जो भी कैंडिडेट पास कर जाते हैं उसके बाद से आपका मेडिकल लिया जाता है, तो फाइनल मेरिट लिस्ट आपका जारी किया जाता है। तो पहला तो हो गया कि पहले आपका हाइट कितना है ये सब देख लिया हम लोग यहाँ पे। उसके बाद फिजिकल को देख लेते हैं कि फिजिकल इसमें कितना लिया जाता है। अगर फिजिकल की बात करें साथियों यहाँ पे, तो मैं बता दूँ कि जो भी मेल कैंडिडेट हैं किसी भी कैटेगरी के, तो उनके लिए यहाँ पे पाँच किलोमीटर दौड़ कंप्लीट करना होता है और जिसके लिए चौबीस मिनट का समय आपको मिलता है। और यहाँ पे जो आपका दौड़ का मार्क्स होता है ये मेरिट में नहीं जुड़ता है, तो इसलिए ये केवल क्वालिफाइंग है। तो ऐसा नहीं है कि आपको कम समय में मारेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिल जाएगा। हाँ, चौबीस मिनट के अंदर में इसको आप लोग कंप्लीट कर लेते हैं तो इसके लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। वहीं फीमेल कैटेगरी के लिए बात करें तो इनका होता है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर होता है और इनको लगभग साढ़े आठ मिनट का समय मिला मिलता है, इतना समय दिया जाता है, तो काफ़ी समय है इनके लिए, तो इनको इसमें भी क्वालिफाई करना होता है। तो बाकी ये तो फिजिकल क्राइटेरिया हो गई कि कैसे क्या होता है। उसके बाद आइए बात कर लेते हैं जो इसका सिलेबस है, सिलेबस क्या है, निगेटिव मार्किंग है कि नहीं। उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं कि इस बार कितना सीट आने वाली है इसमें। तो सिलेबस की बात करें साथियों यहाँ पे, तो मैं आपको बता दूं कि इसमें आपका जो जी के जी एस होता है, जी के जी एस से आपका ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आते हैं और इसके लिए मार्क्स भी आपको ट्वेंटी फाइव दिए जाते हैं, यानी वन क्वेश्चन सही करने पे आपको वन करेक्ट आंसर का मार्क्स दिया जाता है। और जी के जी एस में आपका पूछा जाता है, जैसे इसमें आपका जियोग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, उसके बाद से साइंस है क्या, साइंस में आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों आ जाएगा, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी इकोनॉमिक्स, और उसके बाद से जो करंट अफेयर्स होता है, जो वर्तमान की समसामयिक घटनाएं होती हैं, इससे भी क्वेश्चन इसमें कुल मिलाकर के पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद बात कर लें कि जो दूसरा होता है अब, तो उसमें आपको मैथ्स है, मैथ्स इसमें आपको पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और मैथ में आपको बता दूं साथियों कि अगर आप टेंथ लेवल के मैथ अच्छे से पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं तो उसको पढ़ लीजिएगा। तो बस अर्थमेटिक क्वेश्चन वहीं से आते हैं, अर्थमेटिक से आते हैं क्वेश्चन यहाँ पे, और ईजिली वो बन जाते हैं प्रैक्टिस करने के बाद से। तो यहाँ भी आपको पच्चीस क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। उसके बाद से रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में आपको पच्चीस क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और यहाँ भी आपको अच्छे से इसका प्रैक्टिस कर लेना होगा रीजनिंग के लिए। तो यहाँ पे देखा आपने कि जी के जी एस से पच्चीस और मैथ्स पच्चीस और रीजनिंग से पच्चीस। उसके बाद जो अगला सेक्शन आता है इसमें हिंदी का आता है, और हिंदी से भी यहाँ पे आपको पच्चीस क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। तो टोटल आपको हंड्रेड क्वेश्चन मिल जाते हैं यहाँ पे जी के जी एस से पच्चीस और रीजनिंग से पच्चीस, मैथमेटिक्स से पच्चीस और उसके बाद से आपका यहाँ पे हिंदी से पच्चीस, यानी टोटल सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के होते हैं, जिसके लिए आपको 90 मिनट का समय दिया जाता है। 90 मिनट में आपको इसको सॉल्व करना होता है, यानी डेढ़ घंटे में। और मैं बता दूं यहाँ पे कि अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हैं तो इसके लिए प्लस वन मार्क्स दिए जाते हैं, और वहीं अगर आप तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन गलत कर देते हैं तो एक मार्क्स काट लिया जाता है, यानी इसमें वन फोर्थ निगेटिव है, यानी zero point two five marks आपके निगेटिव मार्क काटे जाते हैं। तो निगेटिव से बचना है आपको इसमें, और इसको सिलेबस को तैयारी करते रहिए जैसे मैंने सिलेबस बताया है। अब आगे इसमें बात कर लेते हैं जो वैकेंसी कितना आने वाली है उसके बारे में। तो यहाँ पे साथियों मैं वैकेंसी के बारे में बताऊँ आपको कि इस बार आपको वैकेंसी कितना देखने को मिलने वाली है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट वाइज सीट डिटेल्स मैंने यहाँ पे बताया है। इसमें फोर्स हो गया डिपार्टमेंट और इसमें कितना सीट है। तो सबसे पहले असम राइफल की बात करते हैं। तो असम राइफल में आपको यहाँ पे नौ हज़ार छः सौ उनसठ वैकेंसी इस बार आने वाली है। तो यहाँ पे अच्छी खासी वैकेंसी है, लगभग पंचानवे सौ प्लस है, छियानवे हज़ार नौ हज़ार छः सौ उनसठ वैकेंसी है। उसके बाद जो बी एस एफ है इसमें, तो बी एस एफ में आपको उन्नीस हज़ार दो सौ चौवन वैकेंसी देखने को मिल जाएंगे। ये भी अच्छी खासी सीट है बी एस एफ में। और जो तीसरा नंबर आता है यहाँ पे एफ सी I S F, तो सी I S F में आपको दस हज़ार नौ सौ अठारह वैकेंसी इस बार अच्छी खासी वैकेंसी है सी I S F में। तो बिल्कुल जो जिनका भी सपना है सी I S F में जाने का, तो आप लोग प्रिपरेशन करते रहें, क्योंकि इस बार अच्छी इसमें वैकेंसी आने वाली है। दस हज़ार प्लस वैकेंसी है इसमें भी, यानी ग्यारह हज़ार इसको मान के चल सकते हैं, दस हज़ार नौ सौ अठारह है। उसके बाद जो सबसे वैकेंसी है इस बार, वो सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपका सी आर पी एफ में मिलने वाली है, उनतीस हज़ार नौ सौ पचासी वैकेंसी, लगभग तीस हज़ार यहाँ पे वैकेंसी है। अब बात कर रहे हैं I T B P की, तो इसमें इस बार सबसे कम वैकेंसी देखने को मिलेगी, इकतीस सौ सतासी वैकेंसी मात्र इसमें I T B P में आपको आने वाला है। वहीं SSC की बात करें तो SSC में आपको ग्यारह हज़ार चार सौ दो वैकेंसी देखने को मिलेगी, तो इसमें भी अच्छी खासी वैकेंसी है। तो यहाँ कुल मिलाकर बात करें मोटे तौर पे तो लगभग आपको चौरासी हज़ार प्लस वैकेंसी देखने को मिलने वाली है इस बार। तो अच्छी खासी, इतना मतलब कि पहली बार रिकॉर्ड स्तर पे वैकेंसी आने वाला है चौरासी हज़ार प्लस। अब बहुत से लोग बोलेंगे कि इतना कैसे आएगा, तो मैं बता दूं कि जो पिछला बार वैकेंसी आया था उसमें मात्र पच्चीस हज़ार सीट था, तो उसका सबसे बड़ा कारण था कि उसमें आपको एक भी सी आर पी एफ का वैकेंसी नहीं देखने को मिला था। और यहाँ पे देख सकते हैं कि लगभग तीस हज़ार प्लस जो सी आर पी एफ की वैकेंसी है इस बार इसमें इंक्लूड किया गया है। तो ये टोटल मिलाकर देखें कुल, तो यहाँ पे लगभग हर डिपार्टमेंट में आपको अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिली है, क्योंकि सी I S F में भी आपको दस हज़ार प्लस आ रहा है, असम राइफल में आपको यहाँ पे छियानवे सौ और बी एस एफ में आपको लगभग बीस हज़ार आ रहा है। उसके बाद से यहाँ पे ग्यारह हज़ार चार सौ प्लस है SSC में। तो कुल मिलाकर देखें तो वैकेंसी अच्छी खासी आने वाली है इस बार। और ये वैकेंसी जैसे कि आप सबको पता है कि पहले 2023 में आने वाला था, लेकिन बाद में कैलेंडर को अपडेट कर दिया गया। तो ये वैकेंसी आपको 12 दिसंबर को इसका 2022 में नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो अभी से आप लोग प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें, क्योंकि वैकेंसी आने का इंतज़ार करेंगे तो आपको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी से प्रिपरेशन करते हैं तो आपको ज़्यादा टेंशन नहीं रहेगा। और रेगुलर प्रैक्टिस डेली पढ़ाई करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, आपका क्वालिफाई कर जाइए, क्योंकि मेरिट इसी बेसिस पे बनने वाला है। फिजिकल तो केवल आपका क्वालिफाई है, तो रिटर्न को ज़रूर मजबूत कर ले अपने, जैसे मैंने सिलेबस को बताया है, और बाकी कंटिन्यू रहें। आगे जो भी अपडेट आता है आपको अपडेट दे दिया जाएगा। चैनल पर नए हैं तो ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।